कुछ घंटों की शांति के बाद बीते रोज दोपहर को हिज़्बुल्लाह के रॉकेट यहाँ पहुँचने लगे। कई नुकसान पहुँचाए बिना समंदर में जा गिरे, लेकिन पास ही के नहारिया के इसराइलियों के लिए ये सबूत है कि अभी तो संघर्ष विराम होने से रहा और ऐसा लगता है कि उन्हें चाहिए भी नहीं।
हमें यह खत्म करना ही होगा, उन्हें मारने के लिए, उन्हें रोकने के लिए, कुछ करने के लिए, लेकिन युद्ध नहीं रोकना है, बिल्कुल नहीं।
For the past 11 months,
बीते 11 महीनों में ऐसा लग रहा है कि जैसे हमें छोड़ दिया गया है। अब निजी तौर पर मैं खुश हूँ कि सरकार ने लेबनान में कुछ करना शुरू किया है।
to do something in Lebanon.
इसराइली बस ये चाहते हैं कि रॉकेट हमले थम जाएँ। हाइफा के बाहरी इलाके में जहाँ हाल ही में हमला हुआ था, वहाँ इसराइली विदेश मंत्री ने इस बात का मजाक बनाया था कि अब हिज़्बुल्लाह पर किए जा रहे हमले रोक दिए जाएँगे।
कोई संघर्ष विराम नहीं होने वाला है। इन हालात को बदलते हुए हम ही जीतेंगे।
लेबनान की सीमा के पास तैयारी कर रही सेना की तस्वीरें जारी करते हुए इसराइल संकेत दे रहा है कि वो युद्ध का स्तर बढ़ाना चाह रहा है, मगर जमीन के रास्ते अभियान कब शुरू होगा इसे लेकर अभी तक कुछ नहीं कहा जा रहा। हमने उत्तर में तीन दिन गुजारे, बीच-बीच में तैयारियों की झलक भी देखी, मगर लगा नहीं कि वो तुरंत अभियान छेड़ देंगे। मेरे पीछे चोटी पर आप लेबनान के दो गाँव यारून और मरून अलरास देख सकते हैं। ये दोनों ही हिज़्बुल्लाह के गढ़ हैं। बीते कुछ हफ्तों में इन गांवों पर भारी बमबारी की गई है। ये वही इलाके हैं जिनकी वजह से इसराइल के टॉप जनरल लेबनान में जमीन के रास्ते दाखिल होकर अभियान चलाने के बारे में सोचते हैं। बिन्यामिन नेतन्याहू संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपना पक्ष रखने के लिए फिलहाल न्यूयॉर्क में है।
אנחנו ממשיכים להכות בחיזבאללה בכל הכוח, ואנחנו לא נפסיק עד שנשיג את כל יעדינו, ובראשם
अमेरिका का कहना है कि अब भी कूटनीति से हल निकाला जा सकता है, लेकिन क्या इसराइल के प्रधानमंत्री भी यही चाहते हैं?